तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे आपके mppsc प्रारंभिक परीक्षा का जो नया सिलेबस आया हुआ है उसमें हम लोग मध्य प्रदेश के इतिहास, संस्कृति और साहित्य में एक बहुत बड़ा हिस्सा इसका ख़त्म कर चुके हैं। इसमें आपने देखा होगा कि एक क्लास में हम लोगों ने मध्य प्रदेश के इतिहास की महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में पढ़ा था और प्रमुख राजवंश भी देखे थे। और इसी क्लास में आपने स्वतंत्रता आंदोलन में मध्य प्रदेश का क्या योगदान रहा है यहाँ के लोगों का, वो भी हम लोग देख चुके थे। दूसरी क्लास में आपने देखा होगा कि मध्य प्रदेश की प्रमुख हम लोगों ने कलाएँ और स्थापत्य कला के बारे में जाना था। इसी क्लास में आपने देखा होगा कि मध्य प्रदेश की प्रमुख जनजात जो बोलियां हैं, जनजातियां हैं यहाँ की, उनके बारे में भी काफ़ी देख लिए थे। प्रदेश के प्रमुख त्यौहार हों, लोक संगीत हों, लोक कलाएँ हों, लोक साहित्य हों, इन पर भी हम लोग बात कर चुके थे। और इसी क्लास में आपने का देखा था मध्य प्रदेश के प्रमुख साहित्यकारों के बारे में और उनकी जो भी रचनाएं हैं उस पर भी हम लोगों ने बात कर ली थी। और इसके बाद आपने देखा होगा कि फिर हम लोगों ने उसके बाद एक क्लास में हम लोगों ने मध्य प्रदेश के प्रमुख धार्मिक और एवं पर्यटन स्थल के बारे में विस्तार से बात की हुई है। मुझे लगता है कि इतना काफ़ी भी है। और आज की इस क्लास में हम लोग बात कर लेंगे मध्य प्रदेश के प्रमुख जनजातीय, छोड़िए जनजातीय तो शामिल करेंगे हम लोग व्यक्ति, और भी जो भी व्यक्ति मध्य प्रदेश में चर्चित रहे हैं उन पर भी बात कर लेंगे हम लोग, ठीक है। तो इसमें मध्य प्रदेश के जनजातीय हटा के जनजातीय तो शामिल रहेंगे ही, साथ में भी और भी आपके जितने भी लोग यहाँ के प्रमुख रहे हैं या फेमस रहे हैं उन पर भी हम लोग बात कर लेंगे। और याद रखिए इसके लिए आप लोगों की नई जो प्लेलिस्ट सूची बनाई हुई है MPPSC new syllabus study material के नाम से, तो इसी में आपकी सभी क्लासें डली रहेंगी, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं मध्य प्रदेश के प्रमुख जो भी व्यक्तित्व हैं उनके बारे में। तो इसमें सबसे पहले बात करते हैं हम लोग चंड प्रद्योत के बारे में। और अवंती का शासक चंड प्रद्योत था और एक से बड़ा हाथी पालने का एक तरह से शौक था, या फिर आप लोग विशेषज्ञता कह सकते हैं कि हाथी पालने के क्षेत्र में एक तरह से हाथी पालन कला में विशेषज्ञता हासिल किए हुए थे। फिर आप देखेंगे रुद्रदामन, तो रुद्रदामन के बारे में आपको मालूम होना चाहिए कि उज्जैन का शक राजा रुद्रदामन संस्कृत का महान पंडित था, महान ज्ञानी था। और जो गिरनार संस्कृत अभिलेखानुसार सौराष्ट्र में सुदर्शन तट का पुनर्निर्माण भी इसने करवाया था। और सर्वप्रथम आप देखेंगे तिथि युक्त चांदी के सिक्के भी आपके रुद्रदामन ने चलवाए थे। और इसके समय आप देखेंगे ग्रीक लेखक यवनेश्वर ने यवन जातक ज्योतिष ग्रंथ के ग्रंथ को ग्रीक से संस्कृत में अनुवादित भी किया था। फिर आप देखेंगे अशोक का नाम भी काफ़ी चर्चा में रहता है। अवंती का प्रांतपति रहते समय उसने विदिशा की महादेवी से वैश्य की बेटी थी, इससे विवाह किया था। और सांची के स्तूप का का भी इसी ने निर्माण करवाया था अशोक ने, ठीक है।
फिर आप देखेंगे अग्निमित्र की बात अगर हम कहें करें तो शुंग राजा जो विदिशा का प्रांतपति था, मालविका बिका के साथ उसके प्रेम प्रसंग को आधार बनाकर कालिदास ने आपने देखा होगा कि पहली रचना मालपिका मालविकाग्निमित्र लिखी थी, तो ये भी आप लोग याद रखिए, इसी से संबंधित है। और उसके या फिर भागभद्र के दरबार में यूनानी राजदूत हेलियोडोरस भी आया था, जिसने विदिशा बेसनगर में प्रसिद्ध गरुड़ स्तंभ खाम बाबा उत्कीर्ण करवाया था। फिर आप देखते हैं कि शिलादित्य, तो वर्क गोत्र का जाट नरेश जिसने मालवा पर छठी शताब्दी में राज किया और यशोवर्मन के बाद मालवा का शासक बना। इसने बुद्ध धर्म ग्रहण किया था और पुष्पभूति वंश के हर्षवर्धन की उपाधि भी शिलादित्य रही है। उसने भी बौद्ध धर्म ग्रहण किया था और वेनसांग ने शिलादित्य का उल्लेख भी किया है, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे विक्रमादित्य, तो इस उपाधि के अनेक राजाओं में दो महान राजा क्रमशः विक्रमादित्य और चंद्रगुप्त विक्रमादित्य मध्य प्रदेश में दिखाई देते हैं। और विक्रमादित्य की बात करें तो इसने संतावन बीसी में विक्रम संवत चलाया था, ठीक है। फिर आप देखेंगे चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, तो इसे भी आप लोग देख लीजिए। तो एक गुप्त शासक था, चंद्रगुप्त द्वितीय ने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी और उज्जैन से शकों की अंतिम सत्ता को भी इसी ने उखाड़ फेंका था। उज्जैनी के को द्वितीय राजधानी भी बनाया और उसके दरबार में नवरत्न रहा करते थे। फिर आप सुनते हैं एक नाम धंगदेव, तो ये चंदेल राजा था और खजुराहो के प्रसिद्ध पार्श्वनाथ मंदिर और विश्वनाथ मंदिर धंग ने ही निर्मित करवाए थे, तो इन मंदिरों को भी याद रखिए, ठीक है। राजा भोज की बात करें तो आप देखेंगे परमार राजा जिसने समसरांग समरांगण सूत, शिल्पशास्त्र, चारु चर्चा, आयुर्वेद सर्वस्व, श्रृंगार मंजरी, काव्य नाटक था, मुक्ति कल्पतरु, विधि ग्रंथ, तत्व प्रकाश, शैव ग्रंथ, श्रृंगार शतक, शब्दानुशासन, पतंजलि और चंपू रामाथन, सरस्वती कंठाभरण, ये सभी की एक तरह से रचना है। निर्माण कार्य की बात करें तो भोजताल जो भोपाल में देखने को मिलेगा, धारा की सरस्वती मंदिर में संस्कृत विद्यालय और मंदिर के समीप विजय स्तंभ इसी ने बनवाए थे, ठीक है। फिर एक नाम आप सुनते हैं तन्ना श्री, तो तन्ना मिश्रा, तो भता राज्य दरबार में तानसेन, तन्ना मिश्रा या फिर इनका नाम मूल नाम रामतनु पांडे भी था, या ये भी कई बार क्वेश्चंस बन जाता है कि तानसेन का मूल नाम क्या था, तो याद रखिए रामतनु पांडे और इन्हें तन्ना मिश्रा भी कहते थे। जलाल खान ने तानसेन को रामचंद्र से लेकर अकबर के दरबार में पहुंचाया था, पहले ये रामचंद्र के दरबार में रहते थे, ठीक है। फिर आप देखेंगे अवंती बाई, तो आप देखेंगे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में रामगढ़ रियासत में झांसी की रानी झांसी की रानी की जैसी भूमिका निभाई और उन्होंने इन्होंने अंग्रेज सेनापति वार्डन को भागने पर मजबूर भी किया था और अंततः वार्डन ने रीवा रियासत की सहायता से रानी को परास्त किया और रानी ने दुर्गावती के अनुरूप अपनी शहादत दी थी। एक नाम आप सुनते हैं राहुल बारपुते, तो नई दुनिया के संपादक रहे स्वर्गीय श्री बारपोते का पत्रकारिता में उच्च स्थान रहा है। माधवराव सिंधिया के बारे में भी सुनते हैं।
तो लोकसभा सांसद गुना से रहे हैं और ग्वालियर से उन्नीस सौ चौरासी में अटल बिहारी वाजपेयी को इन्होंने ही पराजित किया था। केंद्रीय Railway मंत्री भी रहे उन्नीस सौ चौरासी से नवासी तक। फिर आपको कुशाभाऊ ठाकरे, भाजपा के पुत्र पित्त पुरुष माना जाता है इन्हें, ठीक है। इनका दो हज़ार चार में डेथ हो गई थी भोपाल में। अटल बिहारी वाजपेयी, तो इन्हें भी आप लोग काफ़ी जानते थे और अच्छे नेता थे। कभी आप लोग इनके भाषण सुना करिएगा। असल में जो नेता की पहचान होती है ऐसे ही नेता थे, समझ रहे हैं आप लोग। आजकल के नेता आपने देखा होगा बड़ा फेंकते हैं, उनमें से उनमें इनका नाम नहीं गिना जाता है। ग्वालियर में जन्मे श्री वाजपेयी प्रधानमंत्री पद पर पहुंचने वाले मध्य प्रदेश के पहले व्यक्ति थे और इन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में भी भाग लिया। उन्नीस सौ सतहत्तर में बनी जनता सरकार के विदेश मंत्री भी रहे। उन्नीस सौ अस्सी से लेकर छियासी तक भाजपा के संस्थापक अध्यक्ष भी रहे। उन्नीस सौ छियानवे, नवासी और उन्नीस सौ निन्यानवे तीन बार प्रधानमंत्री बने। और इनकी कविताओं के नाम बात करें तो मेरी इक्यावन कविताएं और कविराज की कुंडलियाँ, मृत्यु अथवा हत्या, अमर बलिदान, ये सभी इनकी कृतियाँ हैं, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र की महासभा में हिंदी में भाषण देने वाले प्रथम व्यक्ति हैं, तो ये भी कई बार क्वेश्चंस पूछ लिया गया, कई परीक्षाओं में पूछ लिया गया। दो हज़ार अठारह में इनकी डेथ हो गई थी, ठीक है। अटल जी के जन्मदिन को आप देखेंगे पच्चीस दिसंबर को इनका राष्ट्रीय सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है। राष्ट्रीय सुशासन दिवस आपसे पूछा जा सकता है कब मनाया जाता है, पच्चीस दिसंबर, ठीक है। बांग्लादेश में friends of Bangladesh liberation war award दो हज़ार पंद्रह ने मिला था और दो हज़ार पंद्रह में आप देखेंगे भारत रत्न भी दिया गया था। कुछ अटल बिहारी वाजपेयी की आप लोग देख चुके हैं ऊपर भी, यहाँ भी देख सकते हैं प्रमुख रचनाएं, मृत्यु या फिर हत्या या मेरी इक्यावन कविताएं, अमर आग, राजनीति की रपटीली राहें, संसद में तीन दशक, रग रग हिंदू मेरा परिचय, अमर बलिदान, कैदी कबीर कबीर राय की कुंडलियाँ, ये सभी देखने को मिले। एक नाम है आपका शिव मंगल सिंह सुमन, उज्जैन के श्री सुमन विख्यात कवि रहे हैं और इनका दो हज़ार छह में निधन हो गया है, ठीक है, डेथ हो गई। नरेश मेहता, ज्ञानपीठ से संबंधित श्री मेहता चौथा संसार नामक पत्र के संस्थापक या संपादक रहे हैं, ठीक है। ये नाम और काफ़ी चर्चा में है, आप लोग याद रखिए। चंद्रशेखर आज़ाद, चंद्रशेखर आज़ाद इनका मूल नाम था हरिशंकर या फिर चंद्रशेखर ब्रह्मचारी तिवारी। इनका जन्म हुआ था तेईस जुलाई उन्नीस सौ छह को, तेईस जुलाई उन्नीस सौ छह को, कहाँ? भावरा अली अलीराजपुर में, ठीक है। और इनके पूर्वज बडर बडरका कानपुर के पास के थे और आज़ाद ने भगत सिंह के साथ मिलकर Hindustan socialist socialist republican association की स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस में की थी और एक अगस्त एक अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस को काकोरी कांड में भी इनका नाम आया था, ठीक है। और सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ इकतीस को अल्फ्रेड पार्क इलाहाबाद में शहीद हो गए थे, जिसे आप लोग आज़ाद पार्क के नाम से से भी जानते हैं और अल्फ्रेड पार्क के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो इन इन आप समझ सकते हैं, आप लोग गए भी होंगे यहाँ। द्वारका प्रसाद मिश्रा, तो श्री डीपी मिश्रा का जन्म 5 अगस्त 1901 को उन्नाव उत्तर प्रदेश में हुआ था और पंडित द्वारका प्रसाद मिश्र राजनीतिक चाणक्य माने जाते थे, जिस तरह आज आप लोग कहते हैं ना अमित शाह, उसी तरह। 1920 में श्री मिश्रा ने सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लिया और 1930 में राज्य में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व भी किया था। पंडित मोतीलाल नेहरू के नेतृत्व वाली केंद्रीय विधानसभा में उन्हें विपक्ष का सचेतक बनाया गया था, नेता बनाया गया था। और 1930 में सविनय अवज्ञा और 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के समय जेल जाना पड़ा था। एक बात और आपको बताऊं, आज के नेताओं में उस समय के नेताओं में ज़मीन आसमान का फर्क है। आपने लोगों ने लाल बहादुर शास्त्री साहब के बारे में पढ़ा होगा कि वो किस तरह के प्रधानमंत्री थे, अगर नहीं पढ़ा है तो पढ़ लीजिए। वैसे भी इन सभी नेताओं की हम लोगों ने Biography भी कवर की हुई है, तो आप लोग Biography के नाम से प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसमें आप लोग जाकर देख भी सकते हैं। आप देखेंगे 1937 में मध्य प्रदेश की सरकार में स्वायत्त मंत्री भी रहे, 1946 में गृह मंत्री बनाए गए, 1956 में सागर विश्वविद्यालय के कुलपति भी बनाए गए थे, 1963 से सड़सठ तक मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे। और डीपी मिश्रा ने कृष्णायन और अनुदिता नामक पुस्तकें भी लिखी थी। श्री डीपी मिश्रा ने 1922 में श्री शारदा का सम्मान इन्हें मिला और 1942 में साप्ताहिक पत्रिका सराठी भी इन्होंने प्रारंभ की थी, ठीक है। फिर आप देखेंगे एक नाम सुनते हैं गोविंद नारायण सिंह, तो भारतीय सिविल सेवा आईसीएस आईसीएस से त्यागपत्र देकर जबलपुर में से विधायक मंत्री बनने के बाद उन्नीस सौ सड़सठ में पहली संविद सरकार के मुख्यमंत्री बने और ये बिहार के राज्यपाल भी रहे हैं, ठीक है। आप लोग भी आईसीएस की तैयारी करते होंगे, सिविल सर्विस, उसी की बात कर रहे हैं। बाल कवि बैरागी, तो इनके बारे में क्या याद रखना है? स्वतंत्रता संग्राम सेनानी बाल कवि बैरागी कवि, लेखक और गीतकार, राजनीतिक के रूप में, एक मिनट, के रूप में प्रसिद्ध हैं और विधायक, मंत्री और सांसद भी रहे हैं। और श्री बैरागी भी प्रसिद्ध रचनाओं में जूझ रहा हिंदुस्तान, दर्द दीवानी आदि के प्रमुख इन्होंने लिखी रचनाएं, ठीक है। मई 2018 को इनका निधन हो गया, ठीक है, याद रखिए। विट्ठल भाई पटेल, कवि, शायर और राजनीतिक के रूप में विख्यात श्री पटेल मध्य प्रदेश शासन में मंत्री भी रहे हैं। किशोर कुमार, खंडवा में जन्मे किशोर कुमार अद्वितीय प्रतिभा के धनी थे। इनका वास्तविक था, नाम था अमास कुमार गांगुली, ठीक है। स्वर्गीय किशोर कुमार ने गायन, संगीत निर्देशन और अभिनय सभी क्षेत्रों में अपने एक तरह से अपने आप को ढाला और आठ बार फिल्म फेयर पुरस्कार से भी सम्मानित हुए। गौरी कुंज इनका खंडवा स्थित निवास जो अब संग्रहालय बन चुका है, ठीक है। फिर आप एक नाम सुनते हैं जगदीश शरण वर्मा।
सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश पद तक पहुंचन, पहुंचकर राज्य को गौरवान्वित किया इन्होंने। उन्नीस सौ पचासी में मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के और उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश भी रहे हैं। मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय आप देखते हैं, मुख्यालय इसका जबलपुर में है, ठीक है। इसकी खंडपीठ ग्वालियर और इंदौर में देखने को मिलेगी। फिर आप देखें एक नाम सुनते हैं रम, रमेश चंद लाहोटी, गुना के सबू सबूत भी सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश पद तक पहुंचे। रजनीश ओशो के नाम से भी आप लोग जानते हैं, ठीक है। ओशो के उपनाम से विख्यात श्री राजेंद्र कुमार जैन उर्फ रजनीश का जन्म गाडरवाला जिला नरसिंहपुर में हुआ था और इनके अनुसार बाईस उनके अनुसार बाईस वर्ष की आयु में मौलश्री के पेड़ के नीचे उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। सागर में दर्शन के प्रोफेसर भी रहे हैं। और इनकी रचनाओं की बात करें तो आप देखेंगे उसमें रिटर्न टू रिटर्निंग, इसमें रिटर्निंग टू द सोर्स और इंडिया माई लव, संभोग से समाधि तक, मैं सच कहता, ये इनकी रचनाएं हैं। क्या है वो रचनाएं हैं। और क्या है इनके बारे में, आंखन देखी संकलन इनकी रचनाएं। फिर एक नाम सुनते हैं आप लोग, होशंग शाह अलप खान, ठीक है। अलप खान सुल्तान होशंग शाह के नाम से शासक बना और जामी मस्जिद मांडू का कार्य उसने शुरू किया था और उसको पूरा महमूद खिलजी ने करवाया था। होशंग शाह ने नर्मदापुरम का नाम, नर्मदापुर का नाम होशंगाबाद कर उसका पुनर्निर्माण करवाया था, ठीक है। फिर आप एक नाम सुनते हैं बाज बहादुर मियाँ बयाजीद एवं रानी रूपमती। मालवा का अंतिम सुल्तान था बाज बहादुर और मांडू इसकी राजधानी थी, इसने बनाई थी। बाज बहादुर ने रानी रूपमती से विवाह किया और मांडू में उन, उसका निवास रानी रूपमती का महल बनवाया था। स्वयं का महल महल बाज बहादुर महल भी बनाया बनवाया इसने। अकबर अनुसार अकबर के सेनापति आदम खान ने बाज बहादुर को परास्त किया था और अकबर ने बाज बहादुर को नवरत्नों में स्थान भी दिया था। रूपमती ने जहर खाकर जान दे दी थी। इसकी समाधि आपको सारंगपुर में देखने को मिलेगी, ठीक है। पहले क्या क्या हुआ करता था कि राजा क्या करते थे कि हरा के वहाँ की रानी को एक तरह से अपने पास रख लेते थे, इसलिए कई रानी आप समझते होंगे कि खुद सुसाइड कर लेती, आत्महत्या कर लेती थी, ठीक है। फिर आप देखेंगे लोक माता अहिल्याबाई, तो माता अहिल्याबाई का जन्म आप देखेंगे चौड़ी ग्राम महाराष्ट्र में हुआ था और इंदौर नरेश मल्हार राव होलकर ने आठ वर्षीय अहिल्या को मंदिर में पूजन करते देखा और अपने पुत्र खांडेराव के साथ विवाह निश्चित किया और पति खांडेराव की मृत्यु के पश्चात आपने देखा होगा कि माता अहिल्याबाई ने स्वयं शासन उन्नीस सत्रह सौ सड़सठ में संभाला और सत्रह सौ सत्तावन तक अपने अट्ठारह अट्ठाईस वर्षीय शासनकाल में इतने लोकप्रिय लोक उपकारी कार्य किए कि जनता के मध्य वह लोकप्रिय हो गई थी। माता अहिल्याबाई को तुकोजी होलकर नामक सेनापति ने शासन कार्य में महत्वपूर्ण सहयोग भी दिया। माता ने राज्य भर में कुएं, बावड़ियाँ, प्याऊ, धर्मशालाएं ये भी आदि अधिक संख्या में बनवाए थे। ठीक है, अत्यंत धार्मिक प्रवृत्ति की माता अहिल्याबाई शंकर की उपासिका थी, भगवान शंकर की, और उन्होंने शंकर भगवान और अन्य देवी देवताओं के असंख्य मंदिर भी बनवाए थे। कहते हैं कि उन्होंने अपने एक प्रिय पुत्र को न्याय के लिए हाथी के पैरों तले कुचलवा देने का निर्णय दिया था और सत्रह सौ संतानवे में माता अहिल्या ने अंतिम सांस ली। आप समझ सकते हैं कि इतने पावरफुल, इतना आप समझ सकते हैं सच के रास्ते पर चलने वाला मुश्किल से मिलते हैं लोग। फिर एक नाम सुनते हैं रघुवीर यादव। जबलपुर निवासी रघुवीर यादव ने ना, राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय से डिग्री ली और मुंगेरी लाल के हसीन सपने में मुंगेरी लाल की भूमिका निभाई। फिल्म मेस्सी साहब, वाटर, लगान, सलाम, बम्बे आदि फिल्मों में इन्होंने काम भी किया। प्रथम भारतीय एक्टर जिन्हें silver peacock best actor award भी मिला था। फिर एक नाम सुनते हैं आप लोग बेगम असगरी बाई। इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ अठारह में छतरपुर बिजावर रियासत में और ये ध्रुपद गायिका थी। इनकी उपलब्धियों की बात करें तो पद्मश्री उन्नीस सौ नब्बे में मिला था, तानसेन सम्मान उन्नीस सौ पचासी, शिखर सम्मान आप लोग देखते हैं कि उन्नीस सौ छियासी। फिर एक नाम सुनते हैं आप लोग कवि प्रदीप, प्रदीप तो इनका मूल नाम था रामचंद्र द्विवेदी और जन्म इसका इनका हुआ था बड़नगर जिला उज्जैन में, ठीक है, मध्य प्रदेश में। कवि प्रदीप ने लगभग आप देखेंगे सत्रह सौ गीत लिखे और उन्होंने एक गीत लिखा था ये मेरे वतन के लोगों, काफ़ी चर्चित भी रहा, से राष्ट्रीय ख्याति मिली। वह गीत लंका लता मंगेशकर ने लाल किले पर गाया था, जो सीधा प्रसारित हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तिरसठ की बात है। ठीक है, अगर इन्हें अवार्ड की बात करें तो इन्हें सर्वश्रेष्ठ गीतकार का पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ इकसठ में और संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार उन्नीस सौ इकसठ में ही, दादा साहेब साहेब फाल्के अवार्ड उन्नीस सौ अंठानवे में मिला था। फिर एक नाम सुनते हैं आप लोग सी के नायडू। कोटारी कनकैया नायडू ही सी के नायडू के नाम से प्रसिद्ध रहे हैं और इनका जन्म नागपुर नागपुर में हुआ था और ये तेलुगु दंपत्ति की संतान थे और इन्हें भारतीय टेस्ट क्रिकेट टीम के प्रथम कप्तान भी थे। फिर आप एक नाम सुनते हैं डी हरिहर, एक प्रसिद्ध चित्रकार हरिहर का जन्म छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश में हुआ था। फिर आप सुनते होंगे लक्ष्मण शंकर लक्ष्मण और बुलेट, बुलेट आप लोग समझ रहे हैं, बुलेट भारतीय हॉकी टीम के गोलकीपर भी रहे हैं लक्ष्मण शंकर लक्ष्मण महू मिलिट्री में भी थे और ये उस टीम में थे जिसने उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ चौंसठ के ओलंपिक में दो स्वर्ण एक रजत जीता था, यानी कि आप कह सकते हैं कि अच्छा खेलते थे। फिर एक नाम सुनते हैं आप लोग राजेंद्र नाथ। तो पेशावर से जबलपुर आए नाथ परिवार के राजेंद्र नाथ, उनके भाई प्रेमनाथ दोनों फिल्म के प्रसिद्ध कलाकार थे और राजेंद्र नाथ ने रीवा कॉलेज से पढ़ाई की जहां अर्जुन सिंह उनके बैचमेट थे। ठीक है, अगले हैं जियाउद्दीन दागर। ये ध्रुपद गायक के महान कलाकार भी रहे और जिनका दो वर्ष पूर्व निधन होगा, ठीक है। फिर एक नाम सुनते हैं आप लोग, गामा पहलवान। दतिया निवासी गामा पहलवान ने दुनिया के बड़े बड़े पहलवानों को हराया, ठीक है। आप लोग भी कर सकते हैं। एक नाम काफ़ी आप लोग सुनते होंगे और अच्छी नेता भी हैं आपके क्षेत्र से, आपके मध्य प्रदेश की पहली मुख्यमंत्री भी रही हैं महिला, महिला पहली महिला मुख्यमंत्री। एक कौन है? उमा भारती। तो उन्नीस सौ उनसठ में इनका जन्म हुआ था और प्रसिद्ध साध्वी हैं और एक राजनेता हैं, कुशल वक्ता भी हैं। इनकी रचनाओं की बात करें तो Swami Vivekananda, peace of India, मानव भक्ति का नाता। इनकी उपलब्धि की बात करें तो लोकसभा से सांसद रही खजुराहो से, और केंद्रीय पर्यटन मंत्री, केंद्रीय खेल मंत्री, केंद्रीय कोयला खनन मंत्री, मध्य प्रदेश की प्रथम महिला प्रथम महिला भी रही हैं, ठीक है। और अब बात करेंगे आप लोग अमर शहीद लाल पद्मधार के बारे में, सिंह के बारे में। तो इनका जन्म 14 अक्टूबर 1914 को होता है सतना जिले की केपालपुर गांव में। और 1942 में आप देखेंगे भारत छोड़ो आंदोलन में इन्होंने भाग लिया और 12 अगस्त 1942 को ये शहीद हो गए थे। पर एक आप नाम सुनते हैं लता मंगेशकर। इंदौर में जन्मी लता जी को स्वर सामग्री भी सम्राज्ञी भी कहा जाता है। और 1942 में कोरस गाकर गायन की शुरुआत की थी इन्होंने। उन्नीस सौ चौहत्तर चौहत्तर में इनका नाम सर्वाधिक गीत गाने वाली गायिका के रूप में Guinness of book of world record में दर्ज किया गया। पद्म विभूषण भी इन्हें मिला। पद्म विभूषण पद्म भूषण और पद्म विभूषण दादा फाल्के पुरस्कार भी उन्नीस सौ नवासी में मिला था। और सन 2001 में इन्हें भारत रत्न से भी नवाजा गया। मध्य प्रदेश शासन ने सुगम संगीत के क्षेत्र में लता मंगेशकर पुरस्कार उन्नीस सौ चौरासी से शुरू किया था, ठीक है। फिर आप देखेंगे एक नाम सुनते हैं डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा। डॉक्टर शर्मा का जन्म 19 अगस्त 1918 को हुआ था भोपाल में और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से डायरे डॉक्टरेट के डॉक्टर शर्मा 1943 से उन्नीस सौ बावन तक लखनऊ विश्वविद्यालय में विधि संकाय में रीडर रहे। और डॉक्टर शर्मा द्वारा लिखित पुस्तक का नाम है approach approach to approach to international affairs, ठीक है। और उन्नीस सौ बावन में आप देखेंगे भोपाल स्टेट के मुख्यमंत्री भी चुने गए और 1956 तक रहे। और 1956 में मध्य प्रदेश गठन के बाद डॉक्टर शर्मा राज्य मंत्रिमंडल में मंत्री रहे। उन्नीस सौ बहत्तर में डॉक्टर शर्मा कांग्रेस के अध्यक्ष बने। उन्नीस सौ चौहत्तर में केंद्रीय मंत्रिमंडल में संचार मंत्री भी बने, बनाया गया था इन्हें। और 1977 तक रहे और 1977 में चुनाव हार गए थे, लेकिन 1980 में भोपाल लोकसभा से पुनः चुने गए थे। उन्नीस सौ चौरासी में आंध्र प्रदेश, उन्नीस सौ पचासी में पंजाब, उन्नीस सौ छियासी में महाराष्ट्र के राज्यपाल भी बनाए गए। और उन्नीस सौ सतासी से उन्नीस सौ बानवे तक उपराष्ट्रपति रहे। उन्नीस सौ बानवे से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर तक, माफ करिए, उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ संतानवे तक, क्योंकि पाँच साल के लिए चुने जाते हैं, ठीक है। तो ये राष्ट्रपति रहे और 28 दिसंबर 1999 को इनका राम नाम सत्य हो गया, यानी कि डेथ हो गई इनकी, ठीक है। डेटें बहुत गलत हैं और देख लिया करिएगा तो सुधार के नीचे लिख दिया करिएगा। फिर एक नाम सुनते हैं डॉक्टर कैलाशनाथ काटजू। जावरा में जन्मे डॉक्टर काटजू उड़ीसा के राज्यपाल और केंद्र में रक्षा मंत्री भी रहे हैं। उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ बासठ के बीच मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे। डॉक्टर कैलाशनाथ काटजू का जन्म 17 जून अठारह सौ सतासी को हुआ और उन्नीस सौ सैंतालीस में उड़ीसा का राज्यपाल बनाया गया। और उन्नीस सौ इक्यावन में आप देखेंगे केंद्रीय मंत्रिमंडल में रक्षा मंत्री और जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ बासठ तक मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे। और डॉक्टर काटजू ने इलाहाबाद लॉ जर्नल जर्नल का संपादन भी किया है, ठीक है। फिर आप एक नाम सुनते होंगे प्रकाश चंद सेठी। श्री प्रकाश चंद्र सेठी का जन्म 19 अक्टूबर 1920 को हुआ था और श्री सेठी उन्नीस सौ बासठ से चौंसठ तक केंद्र सरकार में इस्पात एवं खान मंत्री रहे। उन्नीस सौ बहत्तर में मध्य प्रदेश विधानसभा के लिए चुने गए और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बनाए गए, जो पचहत्तर तक रहे, उन्नीस सौ पचहत्तर। मध्य प्रदेश में योजना आयोग के पहले अध्यक्ष होने का गौरव गौरव भी इन्हें प्राप्त है। उन्नीस सौ बयासी से उन्नीस सौ चौरासी तक केंद्रीय गृह गृह मंत्री भी रहे, ठीक है। फिर एक नाम काफ़ी चर्चा में आप लोग जानते होंगे, राजमाता विजया राजे सिंधिया। विजया राजे सिंधिया का जन्म बारह अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को सागर में ठाकुर महेंद्र सिंह के यहाँ हुआ था और इनके बचपन का नाम था देवे देवेश्वरी, ठीक है। और ग्वालियर की सिंधिया राजघराने से संबंध संबंध इन्होंने राजमाता के नाम से लोकप्रिय हुई थी और उन्नीस सौ सत्तावन से लगाकर कई बार लोकसभा की सदस्य भी रही हैं और ये सागर विश्वविद्यालय की कुलपति भी रहे हैं। मैट्रिक पास करने वाली प्रथम नेपाली महिला थी ये। उन्नीस सौ सत्तावन में ये गुना लोकसभा से चुनी गई। उन्नीस सौ छियासठ में विधानसभा के लिए चुनी गई। उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर उन्नीस सौ इकहत्तर तक संयुक्त विधायक दल की नेता भी रही। सन दो हज़ार एक को इनका निधन हो गया, यानी कि डेथ हो गई। फिर एक नाम आप लोग सुनते हैं, डॉक्टर, क्या डॉक्टर किचलू नहीं, डॉक्टर रघुवीर सिंह, ठीक है। लदूना महल सीतामऊ मंदसौर में इनका जन्म हुआ था। महाराज कुमार डॉक्टर रघुवीर सिंह हॉकी खिलाड़ी, चित्रकार, लेखक आदि बहुमुखी प्रतिभा धनी रहे हैं और इन्होंने ब्रिटिश सेना की ओर से द्वितीय विश्व युद्ध में भाग भी लिया था। आप सभी लोग जानते हैं उन्नीस सौ उनतालीस से और वे बयालीस तक चलता है, ठीक है। और फिर आप लोग द्वितीय विश्व युद्ध में इन्होंने भाग लिया। उसके बाद क्या किया, श्री अर्जुन सिंह, क्या है, श्री अर्जुन सिंह, श्री अर्जुन सिंह के बारे में अगर हम बात करें तो ये आपको देखने को मिलेगा। इनका जन्म होता है 5 नवंबर 1930 को। कब? 5 नवंबर 1930 को, ठीक है। और ये चोरहट जिला सीधी में हुआ था इनका जन्म। माफ करिए, एक यहाँ गलत बता रहे थे, ये, ये उन्नीस सौ उनतालीस से 45 तक चला था, ठीक है। और पहला चला था आपका 1914 से 18 तक, 18-19, ठीक है। उस समय हम लोग गुलाम थे एक तरह से अंग्रेजों के। और इन देखेंगे उन्नीस सौ सत्तावन में श्री, श्री सिंह को विधायक चुना गया था और मध्य प्रदेश में उन्नीस सौ तिरसठ से लेकर सड़सठ तक कृषि राज्य मंत्री भी रहे। उन्नीस सौ बहत्तर से सतहत्तर तक आप देख सकते हैं शिक्षा मंत्री रहे और उन्नीस सौ अस्सी में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री चुने गए थे और चौदह मार्च उन्नीस सौ पचासी तक रहे। उन्नीस सौ पचासी में आप देखेंगे पंजाब का राज्यपाल बनाया गया। उन्नीस सौ छियासी में कांग्रेस का उपाध्यक्ष भी बनाया गया था। उन्नीस सौ छियासी में केंद्रीय संचार मंत्री बने और चौदह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठासी को मध्य प्रदेश के दोबारा मुख्यमंत्री चुने गए थे और श्री मनमोहन सिंह सरकार में मानव संसाधन विकास मंत्री भी रहे और दो हज़ार ग्यारह में मार्च में इनका निधन हो गया, डेथ हो गई थी, ठीक है। अन्य व्यक्तियों के बारे में अगर बात करें तो इसमें तानसेन का नाम काफ़ी सुनते हैं आप लोग। तो इनका जन्म हुआ था पंद्रह सौ छह में इन ग्वालियर बहोट में, ठीक है। इनका अन्य नाम की बात करें तो रामतनु पांडे और तन्ना मिश्रा के नाम से भी आप लोग जानते हैं। इनके गुरु की बात करें तो हरिदास मोहम्मद गौस इनके गुरु रहे हैं। गुरु भाई की बात करें तो बैजनाथ मिश्र, बैजू बावरा और ये इनका क्षेत्र है संगीतज्ञ, ठीक है। उपलब्धियों की बात करें तो संगीत सार, संगीत राम रामामाल, ध्रुपद गायन, शैली दीपक राग, राग दरबारी, मेघ मल्हार, मियाँ की मार, मल्हार, ये सभी इनकी रचनाएं रही हैं, ठीक है। अन्य की तो तानसेन का मकबरा आपको ग्वालियर में देखने को मिलेगा और अकबर के नौ रत्नों में ये शामिल थे, ठीक है, तानसेन। और फिर आप लोग एक नाम सुनते होंगे उस्ताद अलाउद्दीन खां। तो आप देखेंगे अट्ठारह सौ बासठ में शिवपुरी में इनका जन्म हुआ था, बांग्लादेश वाला शिवपुरी, ठीक है। कार्यस्थली की बात करें तो मेहर घराना बैंड की स्थापना मेहर सतना में की थी इन्होंने, सरोद वादक थे, ठीक है। निवास की बात करें तो मदीना भवन संगीत की तीर्थ स्थली भी रहता है। और अलाउद्दीन खां संगीत समारोह मेहर में प्रतिवर्ष आप लोग देखते होंगे कि सांस्कृतिक विभाग मध्य प्रदेश द्वारा किया जाता है, ठीक है, मेहर सतना।
उस्ताद हाफिज अली खां, इनका जन्म हुआ था उन्नीस अठारह सौ बानवे में ग्वालियर में। ये सरोद वादक थे, ध्रुपद ख्याल डुमरी गायन मुख्यतः इनका सम्मिश्रण रहा है। उपलब्धि की बात करें तो आप देखेंगे संगीत नाटक अकादमी का सर्वोच्च पुरस्कार पद्म भूषण पुरस्कार भी इन्हें दिया गया, ठीक है। फिर आप गुलाद गुलाम हुसैन खान, इनके अगर जन्म की बात करें तो इंदौर में हुआ था, कब? 1927 में। और सितार पर ख्याल, डुमरी, दादरा और ध्रुपद गायन शैली में इन्होंने काफ़ी निपुणता प्राप्त की और इनके सितार वादन की कला को वीनकार बीजल की संज्ञा भी प्रदान की गई। फिर एक नाम सुनते हैं उस्ताद लतीफ़ खान, ये भोपाल में प्रसिद्ध सारंगी वादक भी हुए। ओम प्रकाश चौरसिया के बारे में बात करें तो इनका जन्म 1946 में भोपाल में हुआ था। और संगीत रस परंपरा और विचार पुस्तक इन्होंने मधुका मधुकालीन मधुकालीन नामक संस्था की संज्ञा भी प्रदान की गई, ठीक है। फिर आप एक नाम सुनते हैं महे, महेशी महेश योगी भवागीतीत योग, और रायपुर में इनका छत्तीसगढ़ में पड़ता है, आप जानते हैं। जन्म में महेश योगी ज्योतिर्मठ के शंकराचार्य स्वामी बहुनानंद सरस्वती के शिष्य रहे और इन्होंने भावातीत योग का आविष्कार भी किया। बायोड्राप एवं हैग नीदरलैंड में निवारस रहे और योगी ने भारत चीन में शिक्षा योग की अनेक संस्थाएं भी स्थापित की, ठीक है। अनिल काकोदकर, इनका जन्म हुआ था 11 नवंबर 1943 को बड़वानी में। और प्रसिद्धि की बात करें तो परमाणु भौतिक विज्ञान और यांत्रिकी अभियंता के लिए काफ़ी प्रसिद्ध रहे हैं, ठीक है। 1996 से 2000 तक ये भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के निदेशक और वर्ष 2009 तक भारतीय परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष भी रहे हैं। इन्हें उन्नीस सौ अंठानवे में पद्मश्री दिया गया था। उन्नीस सौ निन्यानवे में आप देखेंगे पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया, ठीक है। फिर एक नाम सुनते हैं नरेंद्र कृष्ण कर्मकार, तो इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ सत्तावन में ग्वालियर में। और करम करम करमर मर कुलन विधि और गणित के एल्गोरिथम सूत्र इनका ही प्रतिपादन इन्होंने किया था, ठीक है। और जिनका नाम आप देखते हैं कि हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी नाम पड़ा है, ये हैं। और इनका जन्म हुआ था 1870 में सागर में। शिक्षा शास्त्री और समाज सुधारक रख रहे हैं। इनके उपन्यास की अगर बात करें तो आप देखेंगे the stepping westward and other poems, ठीक है। रेमंड टाइम इनकी इनके उपन्यास है। Seven lines, the law of transfer in British India, the spirit of Buddhism की रचना भी इन्होंने ही की थी। और संविधान सभा के उपसभा भी उपसभापति भी बने। नागपुर विश्वविद्यालय और दिल्ली विश्वविद्यालय के उपकुलपति भी कुलपति भी रहे। 1946 में मध्य प्रदेश के प्रथम विश्वविद्यालय की स्थापना भी इन्होंने की थी। मकबूल फिदा हुसैन, इनका जन्म आप देखेंगे 1915 में हुआ महाराष्ट्र में, ठीक है। कर्मस्थल प्रारंभिक शिक्षा इंदौर में की इन्होंने। 1947 में द प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट्स और ऑफ बॉम्बे। और पुरस्कार की बात करें तो 1955 में पद्मश्री, 1973 में पद्म विभूषण सम्मान, इन्हें कालिदास सम्मान भी दिया गया। चित्रकार हुसैन की कला प्रदर्शनी विश्व की कई देशों में लगी हुई है। इंदौर में विश्व की सबसे लंबी पेंटिंग बनाई और रा गजगामिनी नामक फिल्म का निर्माण भी इन्होंने किया। फिर एक नाम सुनते हैं विष्णु श्रीधर वाकनकर, पुरातत्वविद और इतिहासकार रहे हैं। इन्हें आप लोग हरि भाऊ भी कहते हैं। इनका जन्म 1919 में नीमच में हुआ था और भीमबेटका की खोज इन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन अंठावन में की थी। इसके अतिरिक्त आप देखेंगे विभिन्न स्थानों पर उत्खनन और सर्वेक्षण भी करवाया है और इसीलिए आप देखेंगे 1975 में इन्हें पद्मश्री भी दिया गया। देखिए बचपन बचाओ आंदोलन के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था। किन्हें? कैलाश सत्यार्थी को, काफ़ी चर्चित नाम है। उन्नीस सौ चौवन में इनका विदिशा में जन्म हुआ और कभी आप लोगों को टाइम मिले तो इनकी इंटरव्यू आप लोग देखिए ज़रूर। 1980 में बचपन बचाओ आंदोलन की शुरुआत की और राष्ट्रीय स्तर पर यौन शोषण और बाल तस्करी के उन्मूलन के लिए कार्य भी कर रहे हैं और 2014 में इन्हें नोबेल शांति पुरस्कार भी दिया गया था, ठीक है। रमेश चंद्र लाहोटी की बात करें तो 1940 में इनका जन्म जन्म गुना में हुआ और सर्वोच्च न्यायालय के भूतपूर्व मुख्य न्यायाधीश भी रहे, ठीक है, पैंतीसवें, और न्यायाधीश के रूप में वर्ष दो हज़ार चार पाँच चार से लेकर पाँच तक ये रहे, ठीक है, एक साल आप देखते हैं। फिर एक नाम सुनते हैं जे एस वर्मा। इनका जन्म हुआ था 1933 में सतना में और सर्वोच्च न्यायालय के सत्ताईसवें मुख्य न्यायाधीश और भूतपूर्व राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष भी रहे। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश भी रहे। उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रहे और इन्हें पुरस्कारों की बात करें तो पद्म विभूषण सम्मान मरने के बाद दिया गया था, ठीक है। फिर आप देखें कि वाराह मिहिर, इनका जन्म जन्म कपिल कायना उज्जैन में पाँचवीं शताब्दी में हुआ। इनके सृजन की बात करें तो पंच सिद्धांतिका हो गया, बृहद जाटकम हो गया, लघु जातक, बृहद संहिता, सर्वप्रथम सूर्य सिद्धांत का प्रतिपादन भी इन्होंने ही किया था। अगर आपसे कोई है कि भारत पिछड़ा हुआ था तो आप लोग उसे जवाब दे सकते हैं इनका नाम लेकर, ठीक है, कि हम लोग बहुत पहले से आप देख सकते हैं राजनीति के क्षेत्र में कौटिल्य को आप लोग जानते होंगे, चाणक्य को। रघुराम राजन, इनका नाम तो आप लोगों ने सुना होगा, एक बहुत बड़े अर्थशास्त्री हैं ये। तो उन्नीस में भोपाल में इनका जन्म हुआ था और आप सभी को मालूम होगा कि आरबीआई के तेईसवें गवर्नर और भारतीय अर्थशास्त्री आईएमएफ के निर्देशक 2013 से 16 तक रहे, ठीक है, आरबीआई के गवर्नर। कृतियों की बात करें तो saving capitalism from capitalist capitalist तथा fault lines how hidden factors still threatens the world economy. अब आप समझ सकते हैं कि एक तरह से इकोनॉमी से ही जुड़े शब्द यूज करेंगे, जो भी ये एक तरह से कृतियाँ रचनाएं लिखेंगी तो उसमें आपको इकोनॉमी के क्षेत्र शब्द मिल ही जाएंगे, क्योंकि ये आप समझ सकते हैं इकोनॉमी से जुड़े हुए हैं, ठीक है।
प्रभाष जोशी की बात करें तो ये पत्रकार थे। 1936 में आष्टा सीहोर में इनका जन्म हुआ था। आप देखेंगे नई दुनिया समाचार पत्र हो, जनसत्ता समाचार पत्र हो, इन्हीं ने संपादन किया, इनका संपादक रहे हैं। 2013 में इनकी स्मृति में आप देखेंगे मध्य प्रदेश राजकीय खेल पुरस्कार प्रारंभ हुए थे। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, मुझे लगता है कि इन्हें आप अगर नहीं जानते हैं तो आप कुछ नहीं जानते हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संविधान निर्माता, संविधान का पिता, 14 अप्रैल उन्नीस सौ एक मिनट देख रहे हैं आप, बी आर अंबेडकर भी कहते हैं आप लोगों ने, भीमराव अंबेडकर साहब। इसमें क्या है कि गलती है, कहाँ गलती है, ये 14 अप्रैल तो इनका क्लियर है, लेकिन अट्ठारह सौ इक्यानवे में इनका जन्म हुआ था। कब? अट्ठारह सौ इक्यानवे में, ना कि 1981 में, ठीक है। और याद रखिए इनकी डेथ हुई थी, आप देखेंगे 6 दिसंबर 1956 को। आधुनिक मनु भी इनकी संज्ञा दी गई इन्हें। 1936 में स्वतंत्र मजदूर पार्टी की स्थापना भी की थी और 1947 को संविधान समिति की मसौदा समिति के अध्यक्ष भी चुने गए थे। Caste in India annihilation of caste the Buddha Karl Marx इनकी रचनाएं हैं एक तरह से कृतियाँ। और इन्हें 1990 में आप देखेंगे भारत रत्न भी दिया गया, ठीक है, मरने के बाद। और भी आपके मध्य प्रदेश के प्रमुख विशिष्ट कलाकार हैं जिसमें आप देखते हैं बाबा डीके। इनके जन्म की बात करें बाबा डीके के, अब डीके क्या कर दिया, डीके ही कर देते पूरा नाम, क्या हो जाता है बताओ। 1909 में इस, इनका नीमच में हुआ था जन्म। रंगकर्मी नाटकों लेखन और रंगकर्म द्वारा जग जनजागृति इन्होंने की। 1942 में आप देखेंगे भारत छोड़ो आंदोलन में सक्रिय योगदान भी दिया। 1995 में नाट्य आरती की स्थापना की। और करियर की बात, करियर करियर की शुरुआत अखंड तांडव नाट्य लेखन से की थी इन्होंने। फिर आप सुनते हैं अशोक कुमार दादा मुनि, तो इनका जन्म हुआ था 1911 में खंडवा में। और प्रसिद्ध अभिनेता फिल्म नेपा से करियर की शुरुआत किन्होंने की थी। उपलब्धि की अगर बात करें तो उन्नीस सौ बासठ उन्नीस सौ अड़सठ में सर्वश्रेष्ठ फिल्म पुरस्कार भी इन्हें और दिया गया। 1999 में आप देखेंगे पद्म भूषण भी पुरस्कार इन्हें मिला था, ठीक है। और किशोर कुमार के बड़े भ्राता थे, ठीक है। आगे है आपका आशा भोसले, इनका नाम भी आप लोग सुनते हैं।
तो इनका जन्म हुआ था है 1933 में इंदौर में। कैरियर फिल्म चुनरिया से शुरुआत की थी सावन आया गीत से। प्रसिद्धि की बात करें तो पार्श्व गायिका 15 भाषाओं में, भारतीय भाषाओं लगभग सोलह से सोलह हज़ार से अधिक गीत गाने का रिकॉर्ड बनाया इन्होंने, समझ रहे हैं। वर्ष 2000, सन 2000 में दादा साहब फाल्के पुरस्कार भी प्राप्त हुआ और इन्होंने 15 भारतीय भाषाओं में लगभग आप देखेंगे 6000 गीत रिकॉर्ड करवाए, ठीक है। लता जी के बाद विश्व में सर्वाधिक गीत गाने का रिकॉर्ड बनाया इन्होंने, ठीक है। फिर एक नाम सुनते होंगे आप लोग, जावेद अख्तर, 1945 में इनका ग्वालियर में हुआ था। प्रसिद्धि की बात करें तो गजलकार हैं और कथा लेखन रहे हैं। करियर इनका जंजीर फिल्म में पटकथा लेखन के रूप में हुई और सलीम जावेद की जोड़ी फिल्म सिटी की, की प्रसिद्ध जोड़ी मानी जाती है। पुरस्कार की बात करें तो इन्हें आप देखेंगे 1999 में पद्मश्री हो गया और 1999 में पद्मश्री और 2007 में पद्म भूषण। मध्य प्रदेश शासन के 2005-6 में किशोर कुमार सम्मान से भी इन्हें सम्मान, सम्मानित किया गया। फिर आप देखते हैं किशोर कुमार, इनका जन्म उन्नीस सौ उनतीस में खंडवा में हुआ और वास्तविक नाम की बात करें तो अमास कुमार गांगुली था। और प्रसिद्धि की बात करें तो पार्श्व गायिका पर्दे के पीछे से गायन, ठीक है। उपलब्धि की बात करें तो 8 बार फिल्म फेयर पुरस्कार से सम्मानित हुए। फिर आप देखेंगे जया बच्चन, ठीक है, और तो 1948 में जबलपुर में इनका जन्म हुआ था। 1971 में आप देखेंगे इन्होंने गुड्डी फिल्म से करियर की शुरुआत की थी और 7 बार फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री एवं सहायक अभिनेत्री और 4 बार अंतर्राष्ट्रीय फिल्म अकादमी पुरस्कार I I F A F A और उन्नीस सौ बानवे में आप देखेंगे पद्मश्री से भी इन्हें नवाजा गया था। फिर एक नाम सुनते होंगे आप लोग, सुधा दीक्षित। इतने नाम एक तरह से सुझा चुका हूँ कि आप समझ नहीं सकते। सुधा दीक्षित भोपाल निवासी गायिका और सितार वादिका, जिन्होंने भोपाल में सितार की विशाल ऑर्केस्ट्रा संयोजित कर गिनीज बुक में नाम दर्ज करवाया था, ठीक है। और संगीता गोस्वामी की बात करें तो भोपाल निवासी युवा शास्त्रीय गायिका रही हैं। और श्रुति अधिकारी भोपाल की मशहूर संतूर वादक भी रही हैं ये, ठीक है, रही। और पद्मजा विश्व स्वरूप भोपाल निवासी विचित्र वीणा वादन किया इन्होंने। सुरेश भट्ट, सुरेखा भट्ट भोपाल शास्त्रीय गायन ख्याल रही हैं। बी अनुराधा सिंह भोपाल कथन नृत्यांगना रही हैं। गुलवर्धन वैली नृत्यांगना पद्म पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। क्षमा कुल श्रेष्ठ भोपाल चित्रकला से संबंधित हैं। जॉनी वॉकर इंदौर में जने बहरुद्दीन जमालुद्दीन काजी ही जॉनी वॉकर के नाम से बॉलीवुड के प्रसिद्ध हास्य अभिनेता बने। उषा खन्ना इन्होंने मंगे मंगेशकर बहनों की संगीत परंपरा को आगे बढ़ाया और कई फिल्म धारावाहियों में मधुर संगीत भी दिया इन्होंने, ठीक है।
फिर आप देखते हैं जादूगर आनंद, तो भारत के प्रसिद्ध ख्याति प्राप्त जादूगर रहे हैं, ठीक है। ब्रुसेल्स ब्रुसेल्स पुरस्कार, मैजिक ऑफ ट्रस्ट अवार्ड और अन्य राष्ट्रीय पुरस्कारों से भी सम्मानित अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त जादूगर हैं। आप लोगों को भी जादूगरी आती हो तो बताना, ठीक है। अन्नू कपूर मशहूर एंकर, दूरदर्शन और फिल्म में फिल्मों में भूमिकाएं निभाई इन्होंने। आप देखेंगे मुकेश तिवारी सागर जिले के हिंदी सिनेमा के महत्वपूर्ण हस्ताक्षर रहे हैं सिनेमा से जुड़ी। पर आप देखेंगे उस्ताद अहमद अली अमजद अली खां प्रसिद्ध सरोद वादक रहे हैं और बारह वर्ष की आयु में ही एकल प्रस्तुति आरंभ की और उन्होंने राग में अनेक अभिनय प्रयोग किए और इन्हें अनेक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों के साथ पद्मश्री और पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया। समझ रहे हैं आप लोग। उस्ताद अब्दुल लतीफ़ खां, ठीक है। तो ये आप देखेंगे संगीत नाटक अकादमी द्वारा पुरस्कृत एवं प्रसिद्ध सारंगी वादक है। इन्होंने अनेक गायन गायक और वादक कलाकारों के साथ जुगलबंदी की और भोपाल की थी, ठीक है। मुकेश ऋषि, उज्जैन निवासी मुकेश ऋषि फिल्म में विभिन्न सहायक भूमिकाओं की प्रसिद्ध प्रसिद्धि इन्होंने प्राप्त की। फिर एक नाम सुनते हैं Hafiz Hafiz Mohammad Khan, Bristol Old Vic theatre school से नाट्य प्रदर्शन आरंभ किया इन्होंने। उन्नीस सौ बहत्तर में राज्यसभा सदस्य मनोनीत हुए। इन्हें पद्मश्री, शिखर सम्मान और केंद्रीय संगीत नाटक अकादमी आदि सम्मानों से सम्मानित किया गया है। ये भोपाल से संबंधित है। राजीव वर्मा मध्य प्रदेश फिल्म पत्रकार संघ तथा कासलीवाल सम्मान से सम्मानित राजीव वर्मा की धारावाहिक चुनौतियों से ख्याति हुई है। सु, सुबंधु सुबंधु दुबे छायांकन के क्षेत्र में प्रसिद्ध रहे हैं। अनेक देशी विदेशी सम्मानों से भी इन्हें पुरस्कृत किया गया है। आशुतोष राणा, इन्हें तो आप लोग जानते होंगे। गडरवाड़ा बाना नरसिंहपुर के इस ख्याति प्राप्त कलाकार ने अपनी प्रतिभा के बल पर फिल्म जगत में अपने पैर जमा लिए। चंदेश सक्सेना, इनके बारे में अगर चंदेश सक्सेना के बारे में बात करें तो उज्जैन के श्री सक्सेना ने J J school of arts Bombay और विश्व भारती विश्वविद्यालय शांति निकेतन से प्रशिक्षण प्राप्त किया है। कालिदास चित्रकला पुरस्कार से भी सम्मानित किए गए। फिर आप देखें कि उस्ताद अली अकबर खां प्रसिद्ध सरोद सम्राट उस्ताद अलाउद्दीन खां के पुत्र थे और हंगिस्टोन नामक फिल्म के संगीत हेतु सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। उस्ताद अली अकबर खां प्रथम संगीतज्ञ थे जिन्होंने कार्यक्रम अमेरिकन अमेरिकन टेलीविज़न से प्रकाशित किया और उन्नीस सौ छप्पन में कैलिफोर्निया में कॉलेज ऑफ म्यूजिक की स्थापना की और संगीत नाटक अकादमी का राष्ट्रीय पुरस्कार और पद्म भूषण की उपाधि से ये सम्मानित भी किए गए थे।
ठीक है, फिर आप देखेंगे उसके बाद उस्ताद निसार हुसैन खां, ग्वालियर घराने के प्रसिद्ध संगीतकार उस्ताद निसार हुसैन खां हिंदू संस्कृति से अधिक प्रभावित थे और संस्कृत की सैकड़ों अष्टपदी और श्लोक उन्होंने कंठस्थ थे। आप समझ रहे हैं? तो ऐसा नहीं है कि केवल हिंदू एक तरह से आप कहें कि जानते होंगे संस्कृत, कई लोग जानते थे। तो यहाँ भी आप कुछ देख लीजिए, गदर और स्वतंत्रता संघर्ष में रहे अमर शहीद लोगों के बारे में। तो इसमें रानी लक्ष्मीबाई का नाम पहले आता है सबसे, आप देखते होंगे। तो 19 नवंबर 1835 में इनका जन्म बनारस में होता है, बनारस में। और इनका वास्तविक नाम था मणिकर्णिका या फिर मनु, प्यार से लोग कहते थे। माता का नाम था भागीरथी बाई और पिता का नाम था मोरोपंत तांबे। ठीक है, बाजीराव मनु को छबीली पुकारते थे और विवाह झांसी के महाराजा गंगाधर से हुआ था। और रानी के दत्तक पुत्र दामोदर दास को लॉर्ड डलहौजी ने गंगाधर का उत्तराधिकारी मानने से इनकार कर दिया था और रानी को पाँच हजार रुपये वार्षिक पेंशन निर्धारित की थी। आप देखेंगे सात जून अठारह सौ सत्तावन को फांस झांसी में विद्रोह किया था इन्होंने और झांसी की रानी का, का पुनः कब्जा हो गया था जो दस माह तक रहा था। मार्च अठारह सौ अंठावन में आप देखेंगे अंग्रेजी सेनापति ह्यूरोज का सामना किया और 18 जून अठारह सौ अंठावन को रानी शहीद हुई थी। ह्यूरोज ने कहा था कि विद्रोहियों में यदि कोई मर्द है था तो वह रानी लक्ष्मीबाई। आप समझ रहे हैं, मतलब एक तरह से सभी वो बाकी मर्द है कोई, उस समय भी आप समझिए मर्दों में रानी लक्ष्मीबाई को गिना जा रहा था, रखा जा रहा था। तो आप एक तरह से समझ सकते हैं कि रानी लक्ष्मीबाई क्या रही होगी, समझ रहे हैं। फिर एक नाम आता है तात्या टोपे। तो जन्म इनका अहमदनगर जिले के येवला नामक ग्राम में हुआ था 1914 में। इनका वास्तविक नाम भी कई बार पूछ लेता है, रामचंद्र पांडुरंग। ठीक है, इनके छोटे भाई का नाम गंगाधर था। मराठा सेनापति बाजीराव ने तात्या को रतन जड़ित टोपी उपहार में दी थी और इसी टोपी के कारण उनका नाम टोपे था। और बड़ा तात्या ने गमीनी गनीमी कवा कवा पद्धति से एक क्रांति की रा, क्रांतिकारी राज्य की स्थापना की थी और जिसके केंद्र शिल्प व जलालाबाद थे। तात्या ने आप देखेंगे कानपुर पर अधिकार किया था और अंग्रेजों ने नरवर के राजा मानसिंह की सहायता से तात्या को सात अप्रैल उन्नीस सौ उनसठ में गिरफ्तार कर दिया कर लिया था और अठारह अप्रैल उन्नीस सौ उनसठ को शिवपुरी में शाम सात बजे के करीब इनकी इन्हें फांसी दे दी गई थी। और आप समझ सकते हैं कि इन्हें एक तरह से धोखा दिया गया था।
फिर आप देखेंगे शहादत खां, शहादत खान, ठीक है। तो इनके बारे में बात करें तो मालवा में होलकर वंश का सैनिक शहादत खान ने अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह किया था और सादत खान तुकोजी राव होलकर के तोप खाने के प्रमुख तोपची थे। सादत खान को 20 वर्ष बाद सन अठारह सौ चौहत्तर में झालावाड़ राजस्थान में पकड़ा गया और हत्या के आरोप में अक्टूबर अठारह सौ चौहत्तर में को सार्वजनिक रूप से इन्हें फांसी दे दी गई थी, ठीक है। फिर आप सुनेंगे अमर शहीद ठाकुर रणमत सिंह, ठीक है। तो आप देखेंगे अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई में अंग्रेजों के छक्के छुड़ाने वाले डॉक्टर रणमत सिंह को का जन्म अठारह सौ पच्चीस में सतना जिले में हुआ था, मनकहारी में हुआ था, ठीक है। रीवा महाराज इन्हें काकू कहते थे और रीवा सेना में सरदार का स्थान मिला था इन्हें। आगरा जेल में अठारह सौ उनसठ में इन्हें फांसी दे दी गई थी। तो आप समझ सकते हैं ये हाल हुआ। अब बात करते हैं अमीर शहीद अमर शहीद बख्तावर सिंह। तो धार से आप देखेंगे 30 किलोमीटर दूर अमझेरा राज्य की स्थापना राव राम सिंह ने ही की थी, ठीक है। और राजा बख्तावर सिंह ने अठारह सौ सत्तावन में प्रथम विद्रोह में भाग लिया और अपने सहयोगियों के विश्वासघात के कारण आप देखेंगे 11 नवंबर अठारह सौ सत्तावन को लालगढ़ किले के लालगढ़ के किले के पास जंगलों में इन्हें गिरफ्तार कर लिया था और 10 फरवरी अठारह सौ सत्तावन को इंदौर में इन्हें फांसी दे दी गई थी। मालवा के पहले शासक बख्तावर सिंह थे जिन्होंने अपनी कम जिन्होंने कंपनी के शासन का अंत करने का आह्वान किया था। एक तरह से एक और बात याद रखिए, अधिकतर आप देखेंगे आंदोलन में आप समझ सकते हैं कि इन्हें दबाया गया या फिर एक समय एक तरह से आप याद रखिए धोखा किया गया। फिर आप देखेंगे शहीद किशोर सिंह, तो हिंडोरिया के ठाकुर किशोर सिंह का नाम केवल दमोह में ही नहीं बल्कि संपूर्ण महाकौशल क्षेत्र में रहा है। और अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति के समय ठाकुर किस किशोर सिंह ने अपने साथियों के साथ साथ अंग्रेजों के विरुद्ध हथियार उठाया था और उन्होंने हिंडोरिया से निकलकर दमोह पर आक्रमण कर 10 जुलाई उन्नीस अठारह सौ सत्तावन को कब्जा भी किया था, ठीक है।
फिर आप देखेंगे एक नाम सुनते हैं आप लोग, युवराज चैन सिंह मध्य प्रदेश के प्रथम शहीद थे, इसीलिए आप देख रहे हैं कितना एक तरह से इन्हें सम्मान बड़ा दिया जाता है। मध्य प्रदेश के प्रथम शहीद चैन सिंह थे, ये भी कई बार आपसे डायरेक्ट पूछ लेता है। और मैं मैडाक ने कुंवर सिंह के सामने शर्त रखी थी कि वह हमेशा नरसिंहगढ़ रियासत में अंग्रेजों के अधीन कार्य करें और नरसिंहगढ़ में होने वाले अफीम की खरीद सिर्फ अंग्रेज करेंगे। चैन सिंह के विरोध करने पर मैडाक ने उन्हें चौदह चौबीस जून अठारह सौ चौबीस को सीहोर आने को कहा और चैन सिंह ने मैडाक पर हमला बोल दिया, लेकिन कुंवर सिंह कुंवर चैन सिंह चौबीस जून अठारह सौ चौबीस को सीहोर के दशहरा बाग मैदान में शहीद हो गए थे। तो मध्य प्रदेश के अगर आपसे पूछे कि प्रथम शहीद कौन थे तो युवराज चैन सिंह, ठीक है, याद रखिए। फिर आप देखेंगे ठाकुर सरजू प्रसाद, विजयराघवगढ़ की प्रमुख ठा-, ठाकुर सरजू प्रसाद ने जबलपुर जिले में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का बिगुल बजाया और जनवरी अठारह सौ अंठावन में ब्रिटिश सेना ने विजयराघवगढ़ पर हमला किया और कब्जा कर किले को तोड़ दिया, लेकिन ठाकुर सरजू प्रसाद बचने के लिए और अठारह सौ चौंसठ में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और आजीवन कारावास सुनाई गई। फिर एक नाम आप लोग काफ़ी सुनते होंगे, टंट्या भील, तांतिया मामा भी कहते हैं, ठीक है, तांतिया मामा, टंट्या भील, टंडिया भील का जन्म 1842 में होता है पश्चिमी निमाड़ के वीरी गांव में। अंग्रेजों के अत्याचार विरुद्ध टंडिया ने आवाज़ उठाई, लेकिन अंग्रेजों ने उन्हें एक साल की सज़ा सुनाकर जेल में डाल दिया था और एक साल सज़ा काटने के बाद टंडिया मजदूरी मेहनत करता था। फिर उस पर चोरी का झूठा आरोप लगाया गया और टंडिया को अंग्रेजों की बहन सुरेखा ने राखी बांधी वक्त पकड़ लिया और 1888 को फांसी दे दी गई थी। एक तरह से आजकल आप लोग बोलते हैं ना कि कोई सरकार के खिलाफ, तो आप लोगों को देशद्रोही ठहरा दिया जाता है, जेल में डाल दिया जाता है, तो उसी समय उस समय भी इस तरह की सरकारें हुआ करती थी। आश्चर्यचकित मत हुआ करिएगा, ये उन्हीं के एक तरह से जो इस तरह का काम करते हैं, यानी कि जेलों में डालने का काम करते हैं, तो ये अंग्रेजों की ही एक तरह से आपका ये वंश रहा है। फिर आप देखेंगे सादत खां, तो भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र के राजा होलकर के एक सैनिक सादत खां था और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में महत्वपूर्ण योगदान भी रहा इसका, और जिसने अपनी टुकड़ी सहित अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह भी कर, कर दिया था। सादत खां होलकर महाराजा का विश्वासपात्र और बहादुर सिपाही था और सादत खां मालवा ही नहीं बल्कि राष्ट्रीय स्तर पर क्रांति के वीरों में शामिल है। अक्टूबर अठारह सौ चौहत्तर को फांसी दे दी गई। सादत खान ने मालवा विद्रोह का नेतृत्व करते हुए कर्नल ड्यूरेंड की रेसिडेंसी पर हमला बोल दिया और सादत खान ने आठ घुड़सवारों के साथ आकर ऐलान किया कि अंग्रेजों को मार डालो, महाराज का आदेश है। शीघ्र ही सैन्य में आप देखेंगे उन्नीस यूरोपियों का शिकार बनाया एक तरह से, यानी कि जान ली, ठीक है।
फिर एक आप नाम सुनते हैं महादेव तेली, तेली विवाद पट्टन बैतूल में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 12 अगस्त 1942 को महादेव तेली पुलिस की गोली से शहीद हुए थे। लाल पदम धर सिंह, तो ये सतना जिले के कृपालपुर गांव के लाल पदम सिंह बघेल 13 अगस्त 1942 को इलाहाबाद में शहीद हुए थे। और विद्यार्थी यूनियन के तत्वाधान में निकले जुलूस पर जब पुलिस ने गोलाई बर, गोलियां बरसाई तब लाल पदम सिंह राष्ट्रीय झंडा हाथ में लेकर, क्या हाथ में लिए हुए थे एक तरह से, अब यही कह दीजिए। फिर आप लोग मध्य प्रदेश के आदिवासी व्यक्तित्व जो आप लोग देख रहे हैं कि आपकी ये नया जो सिलेबस आया हुआ है उसमें भी आप लोग देखते होंगे, तो इसमें क्या कहा गया है, तो सबसे पहले आप देखेंगे भीमाजी नायक के बारे में, इनसे क्वेश्चंस आपके डायरेक्ट कई बार पूछ लेता है। तो इसमें आप देखेंगे भीमाजी नायक का जन्म होता है 1844 में, कहाँ होता है, पश्चिमी निमाड़ में, निमाड़ रियासत में पंचमोहली गांव में, ठीक है। और अठारह सौ सत्तावन में भीमा नायक और अंग्रेजों के बीच संघर्ष के दौरान अंग्रेजों ने भीमा नायक की वृद्धा मां को पकड़ लिया, लेकिन भीमा नायक भाग निकला और भीमा ना-, भीमा नायक की मां को अंग्रेजों ने इतनी अधिक यातनाएं दी कि 15 दिनों बाद प्राण पखेरु उड़ गए। यानी कि आज आप देखते हैं ना कि कभी कभार कोई गलती हो जाती है तो परिवार वालों को टॉर्चर किया जाता है, तो उस समय भी इस तरह की, की बात, इस तरह की टॉर्चर किए जाते थे, ठीक है। आगे है आपका 2 अप्रैल अठारह सौ अड़सठ को सतपुड़ा के घने जंगल में भीमा नायक को अंग्रेज सिपाहियों ने पकड़ लिया, उन्हें बंदी बना लिया और पता नहीं लगा कि भीमा की मृत्यु कैसे हुई, एक राज ही रहा। फिर आप देखेंगे खाज्या नायक, खाज्या नाय-, नायक जन्म इनका 1830 में निमाड़ के एक छोटे गांव में होता है और ब्रिटिश सरकार में क्या खाज्या नायक को दिन, एक दिन अचानक हत्या के आरोप में बंदी बनाया गया और 40 साल की सज़ा सुनाई गई। उस सज़ा के दौरान उन्हें जेल में डाल दिया गया। खाज्या नायक को अठारह सौ छप्पन सत्तावन में नौकरी में ले लिया गया और आप देखेंगे लेकिन खाज्या नायक ने नौकरी छोड़कर भीमा नायक के साथ भीलों की टो-, टोलियां संगठित की और खाज्या और भीमा को जुगल जोड़ी ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का शंखनाद करते हुए फिरंगियों के खिलाफ युद्ध छिड़ गया और कर्नल आउट्रम ने छल से खाज्या को बंदी बना मौत के घाट उतार दिया। फिर एक नाम आप लोग सुनते हैं रानी अवंतीबाई के बारे में। इनका जन्म आप देखेंगे कि 16 अगस्त सन 1831 को सिवनी जिले के मनकेड़ी ग्राम जागीरदार राव जहार सिंह लोधी के घर में हुआ था। अवंतीबाई बचपन से ही साहसी कन्या थी, उन्हें तलवारबाजी युद्ध का बहुत शौक था। और रानी अवंतीबाई का विवाह आप देखेंगे 17 वर्ष की आयु में रामगढ़ के राजा विक्रमादित्य से हुआ और राजा विक्रमादित्य के स्वर्गवास के बाद आप देखेंगे रानी दक्षतापूर्वक राजकाज संभाल इन्होंने संभाला। 18 जनवरी माफ करिए, पंद्रह जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को वालिंगटन के द्वारा घुघरी में अधिकार करते हुए रामगढ़ की ओर आने वाली रानी और वालिंगटन की सेना में भयंकर युद्ध हुआ और अंग्रेज वालिंगटन ने दिसंबर अठारह सौ सत्तावन में रामगढ़ की ओर कूच किया और देवहारगढ़ के जंगल में रानी की मुट्ठी भर सैनिकों और अंग्रेजों के बीच युद्ध हुआ और रानी की सभी सेना मारी गई और रानी अंग्रेजों के हाथ लगने के बजाय अपने तलवार से अपने वतन की रक्षा की खातिर बलिदान हो गई, यानी कि इन्होंने अपने हाथों से अपने आप को ख़त्म कर लिया। फिर आप सुनते हैं झल झलकारी बाई। कौन? झलकारी बाई। झलकारी बाई का जन्म की बात करें तो झांसी के उत्तर पश्चिमी दिशा में स्थित स्थित भोजन गांव में कोरी समाज में हुआ था। ठीक है, कोरी समाज आप लोग जानते हैं। झलकारी बाई ने महारानी लक्ष्मीबाई की युद्ध में सहायता की थी और ह्यूरोज ने पीर अली और दुल्हाजू की सहायता से झलकारी बाई को पकड़ लिया, लेकिन वह भाग निकली। स्वाभिमानी झलकारी बाई ने पेट में वर्षी भोंक कर अपने प्राणों की आहुति की। एक तरह से आप समझ सकते हैं कि कितने एक तरह से सम्मान वाले लोग हुआ करते थे कि दूसरों के हाथों मरने से अच्छा है कि अपने हाथों मरिए। और आज के लोगों को देखिए, आप देखिए संग्राम शाह के बारे में भी सुनते हैं तो गढ़मंडला साम्राज्य गोंडवाना क्षेत्र के प्रतापी राजा संग्राम शाह हुए और संग्राम शाह का मूल नाम था अमन दास और गोंडवाना के बावन गढ़ों को जीतकर उन्होंने संग्राम शाह की उपाधि धारण की थी। और पिता अर्जुन सिंह के उत्तराधिकारी उत्तरी उत्तराधिकार प्राप्त करने वाले संग्राम शाह राजगोंड वंश के अड़तालीसवें शासक थे और बावन गढ़ों की विजय के उपलक्ष्य में ही इन्होंने नरसिंहपुर का चौरागढ़ भी बनवाया था। अपने पुत्र दलपत शाह का विवाह दुर्गावती से किया और जिन्होंने रानी दुर्गावती के नाम से आप लोग जानते हैं। ये स्वयं में विद्वान संस्कृत के पिकांड पंडित और विद्वानों के आश्रयदाता भी थे। फिर एक नाम सुनते हैं रामचंद्र सिंह सिंगन। तो ये रायगढ़ वर्तमान छत्तीसगढ़ की पूर्व रियासत रियासत के राजा नरेश चंद्र सिंह ने राजनीतिक और समाज सेवा दोनों क्षेत्रों में योगदान दिया और सारगढ़ विधानसभा से उन्नीस सौ इक्यावन बावन और पुसौर विधानसभा से उन्नीस सौ बासठ सड़सठ में विधायक भी निर्वा बने। पंडित रविशंकर शुक्ला के मंत्रिमंडल में सीपी बरार में उन्नीस सौ बावन में ये मंत्री भी बने। मध्य प्रदेश के प्रथम आदिम जाति कल्याण मंत्री उन्नीस सौ पचपन में बने और सर्वाधिक समय उन्नीस सौ पचपन से लेकर उनहत्तर तक इस पद पर रहे। ठीक है, और इन्होंने कांग्रेस से पृथक होकर संविद सरकार भी बनाई और मध्य प्रदेश के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री अब तक एकमात्र आदिवासी मुख्यमंत्री उन्नीस सौ उनहत्तर में बने थे। राजनीतिक दुर्भावना से आहट अत्यंत सरल राजा नरेश चंद्र सिंह ने तत्काल ही राजनीति से संन्यास लिया और मात्र तेरह दिन यानी कि तेरह मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर से पच्चीस मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर तक मुख्यमंत्री रहे और इन्होंने मुख्यमंत्री का पद छोड़ दिया। इनकी पत्नी ललिता देवी पुसौर से विधायक और पुत्री पुष्पा देवी सिंह सारंगढ़ से सांसद भी रही हैं। ठीक है, तो फिर एक नाम और सुनिए आप लोग, श्रीमती जमुना देवी, ठीक है। तो कुची जी जिला धार निवासी स्वर्गीय जमुना देवी, जमुना देवी ने राजनीति एवं समाज सेवा दोनों में सक्रिय सराहनीय भूमिका निभाई। कांग्रेस नेत्री जमुना देवी कुची से लगातार विधायक रही और मध्य प्रदेश की प्रथम महिला उप मुख्यमंत्री रही, उप मुख्यमंत्री, समझ रहे हैं। ये मध्य प्रदेश विधानसभा में विपक्ष की प्रथम महिला नेता भी रही हैं। जमुना देवी झाबुआ से सांसद उन्नीस सौ सड़सठ से बासठ से सड़सठ तक रही हैं। मध्य प्रदेश में से राज्यसभा सांसद भी रही उन्नीस सौ अठहत्तर से इक्यासी तक। और ये बुआ जी के नाम से लोकप्रिय हैं। और याद रखिए बुआ जी उमा भारती को भी कहते हैं, ठीक है। तो ये दो बुआ हो गई, अब किसकी कौन बुआ है आप लोग तय करते रहना। एक सड़क दुर्घटना में घायल होने के तत्पश्चात सन 2010 में इनका डेथ हो गई थी एक तरह से, आप समझ सकते हैं। और इनके भतीजे उमंग सिंगार मध्य प्रदेश में कैबिनेट मंत्री भी उन्नीस सौ बीस में रहे, ठीक है, ठीक है। सरदार गंजन सिंह कोरकू, तो महात्मा गांधी के आह्वान पर घोड़ा डोंगरी बैतूल में जंगल सत्याग्रह 1930 का आयोजन और नेतृत्व कर गजन गजन सिंह कोरकू ने ब्रिटिश आधिपत्य को प्रबल चुनौती पेश की थी। अंग्रेजों के पर पाँच रुपयों का इनाम घोषित किया था इन्होंने। स्वतंत्रता पश्चात भी गजन सिंह कोरकू आदिवासी के मध्य जंगल जंगल पहुंचकर देश प्रेम जगाते रहे। देश प्रेम जानते हो कि आज भी आज की राजनीति आप देखेंगे, आज की राजनीति जो जो ऐसे देशभक्तों को भुला बैठी है। श्री गंजन सिंह कोरकू की भी खैरियत पूछने वाला कोई नहीं था और अब उनके परिवार की भी जो माली हालत में गुजारा कर रहे हैं। एक तरह से याद रखिए, आप समझिए कि जो हमारे स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं, फिर आप समझिए कि चाहे झांसी की लक्ष्मीबाई हो, इनके परिवारों का बहुत बुरा हाल है। आप समझ सकते हैं कि एक तरफ आप देखिए कि आप देखेंगे कि जो आपके सिंधिया है परिवार है, ये एक तरह से गद्दार रहा है, लेकिन इन्हें आप समझ रहे हैं कि आजकल आप लोग राजा महाराजा बनाए फिर रहे हो और आप लोग चुनाव भी जिता देते हैं। और दूसरी तरफ आप देखिए जिन्होंने देश को आज़ाद कराया उनके लिए आप लोग क्या किया है, समझ रहे हैं। तो एक आप कह सकते हैं कि अब देखिए क्या कर सकते हैं, इसमें कुछ बदल भी नहीं सकते हैं। जनता ही यहाँ की आप समझिए किस तरह की है, और जनता पढ़ी लिखी होती तो आप समझिए इतनी प्रॉब्लम थोड़ी झेल रही होती। उसे तो वोट देने से मतलब है बस, उसके बाद क्या होता है वोट का उसे भी पता नहीं है, ठीक है। फिर आप देखेंगे एक से एक नाम सुनेंगे दिलीप सिंह भूरिया। तो झाबुआ निवासी दिलीप सिंह भूरिया प्रारंभ में कांग्रेस दल से लगातार सांसद सात से सो ग्यारहवीं लोकसभा रतलाम सीट में रहे हैं, ठीक है। राजनीति राजनीतिक उपेक्षा के शिकार श्री भूरिया ने बीजेपी की सदस्यता ली और रतलाम से पुनः सांसद भी बने, ठीक है। और ये राष्ट्रीय अनुसूचित जाति जनजाति आयोग के सदस्य भी रहे हैं। और श्री दिलीप सिंह भूरिया को वह राजनीतिक स्तर किसी दल ने प्रदान नहीं किया जिसके वे हकदार थे। पेटलावद से विधायक रही रही सुश्री निर्मला भूरिया इनकी पुत्री हैं। और श्री क्रांतिलाल भूरिया की बात करें तो ये झाबुआ निवासी श्री क्रांतिलाल भूरिया प्रदेश के कांग्रेस के सबसे प्रभावी नेताओं में से एक हैं और 2009 में केंद्रीय कैबिनेट मंत्री मनमोहन सरकार बनने के पूर्व केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री भी रहे और इन्होंने रतलाम झाबुआ लोकसभा से सांसद भी रहे। अक्टूबर 2019 में झाबुआ विधानसभा के उपचुनाव जीत कर ये विधायक भी बने, ठीक है। फिर एक नाम सुनते हैं आप लोग, श्री जनगण सिंह श्याम। तो प्रधान गोंड उपजाति जनजाति में पतंगगढ़ डिंडोरी जिला में जन्मे श्री जनगण सिंह श्याम गोंड चित्रकला के सर्वश्रेष्ठ कलाकार भी रहे हैं। और आप समझिए, और इनकी इनकी कृति की बात करें तो भारत भवन उन्नीस सौ बयासी में प्रदर्शित हुई और इनको स्थायी कलाकार के रूप में नियुक्ति भी मिली और चित्रकला जनगण कलम के नाम से प्रसिद्ध हुई और ये प्रधान संगीत के, के को दृश्य के रूप में उकेरना का कमाल भी कमाल भी किया, ठीक है। एक फिर, फिर आप लोग उल्लू 1907 में इनकी सर्वोत्तम कृति मानी जाती है। मध्य प्रदेश विभाजन की दीवारों पर आदिवासी चित्रों का चित्रांकन जनगण श्याम ने ही किया था। मध्य प्रदेश शासन के शिखर सम्मान और सहित अनेक सम्मान सम्मान श्री श्याम को प्राप्त हैं। और मैथिला म्यूजियम टोकामाची जापान में पेंटिंग करने गए जनगण सिंह श्याम फांसी पर लटके पाए गए और उनकी हत्या शंका व्यक्त करती है। और इनकी पत्नी मनकुसिया बाई, पुत्र मयंक श्याम, जापानी श्याम सभी गोंड में चित्रकला के सिद्धांतरत कलाकार हैं, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं क्या क्या है, क्या क्या है। और एक नाम सुनते हैं शंकर साय रघुनाथ साय। शंकर साय का जन्म उन्नीस सत्रह सौ सड़सठ में हुआ था और 20 दिसंबर उन्नीस अठारह सौ सत्रह को अंग्रेजों ने जबलपुर पर हमला करके भोंसले वंश का अंत कर दिया। इस अवसर पर शंकर साय ने ब्रिगेडियर जनरल हार्डीमैन से मिलकर राज्य पर अपना दावा पेश किया, लेकिन उनकी मांग ठुकरा दी गई थी। क्या की गई थी? और शंकर साय ने अंग्रेजों के खिलाफ अठारह सौ सत्तावन तक अपनी गतिविधियों विधियों का संचालन किया और 16 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को शंकर साय एवं रघुनाथ रघुनाथ साय को अंग्रेजों ने निर्दयतापूर्वक मार डाला था और राम नाम सत्य कर दिया था। तो ये हैं आपके मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध व्यक्तित्व जो भी रहे हैं उन सभी के बारे में, ठीक है। इनसे अगर क्वेश्चंस पूछे भी जाते हैं और पूछे भी जाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। तो इस तरह मुझे लगता है कि आपका क्या खत्म होता है, इस तरह आपका मध्य प्रदेश का इतिहास, संस्कृति और साहित्य पूरा कवर होता है। मुझे लगता है कि इससे बाहर कोई क्वेश्चंस नहीं जाएगा, इतना काफ़ी है, ठीक है। तो ये आपका कंप्लीट हो जाता है।
आगे की क्लास में देखिए भारत का इतिहास तो हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, कई क्लासें ले चुके हैं इस पर, आप लोग पढ़ लीजिए और लास्ट में अगर टाइम कभी मिलेगा तो इसे भी हम लोग कवर कर देंगे। वैसे अभी तक आप समझिए जितनी भी अच्छी बुक्स लगी हैं मुझे उन्हें कवर करवा दिया गया है, और अगर आपको कोई लगती है अगर अच्छी है तो बताइए, उसे भी खरीद मंगवा लूँगा, ठीक है। और अब बात करनी है हमें मध्य प्रदेश के भूगोल के बारे में, इस पर हम लोग टॉपिक बाय टॉपिक एक तरह से अच्छे से कवर कर लेंगे पूरा, ठीक है, बहुत जल्दी कर लेंगे। चलिए मिलते हैं हम लोग आगे।